तो आज का जो विशाय है वो है cooling tower cycle of concentration यानि की COC उसको सटकर्ट में COC लिखा जाता है तो COC is equal to उसका formula है dissolved solids in cooling tower water divided by dissolved solids in make of water or total dissolved solids in cooling tower water divided by total dissolved solids in make of water make of water या फिर total hardness in cooling tower water divided by total hardness in make of water तो यह है एक्ठो cooling tower का COC लिकालने का formula तो अभी एक्ठो एक्जाम्पूल लेकर हम लोगों देखेंगे कि cooling tower का जो COC है उसको अब कैसे लिकाल पाएंगे तो पहले अभी एक्ठो एक्जाम्पूल लेते हैं माल लीजिए मेक अप वाटर जो cooling tower में मेक अप के लिए यूज किया जाता है उसमें जो hardness है जैसे calcium as calcium carbonate जो unit यूज किया जाता है पी-पी-एम के बदले में वो है 42 और मैगनेशियम एज calcium carbonate रूप में ओहत 13 इसको calcium carbonate के रूप में लगते हैं क्योंकि इसको easily हम लोगों सब्स्ट्राक्शन या addition कर पाए तो टोटल हर्णेस कितना हो गिया मेक अप वाटर में 55 55 हो गिया तो उसी तरह अभी देखेंगे कि कुलिंग टावार वाटर में कुलिंग टावार कुलिंग टावार का जो वाटर है उसमें हर्णेस कितना कितना अमाउंट का है केल्सियम केल्सियम कार्बोनेट 236 मेगनिसियम केल्सियम कार्बोनेट 74 तो टोटल हर्णेस कुलिंग टावार वाटर में है 310 तो अभी COC हम लोगों लिका लेंगे तो COC का जब फर्मुला है वो हमको पता है Total Hardness in cooling tower water यह मैं फिर से लिख दे रहा हूँ क्योंकि आपका अच्छे से समझ में आ जाए Total hardness in make of water तो Total hardness in cooling tower water में कितना हम लोगों कुन देखे थे 310 और Total hardness in make of water कितना था 55 तो सी ओसी कितना होगा 5.6 तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो में एक टो कूलिंग टावर का सी ओसी को कैसे लिकाला जाता है आपको समझ में आ गया होगा यह दी एबला भी आपका अच्छा लगा है तो इसको लाइक श्यार जरूर किजिए यह दी आप मेरे चनल पर ना आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह टेकनिकल वीडियो पाने के लिए तो रहता हूं दोस्तों थेंक्यू बाइबाई